Aajtak Radio सुनता है सारा जहाँ।
gyaan dhyaan.
आजकल चुटकियों में हम कोई भी सूचना, कोई भी इंफॉर्मेशन इधर से उधर भेज देते हैं। तकनीक का ज़माना है, इंटरनेट का एक्सेस है और इसी वजह से ये चीज़ें आसान हो गई हैं। लेकिन इस आसानी के साथ कुछ मुश्किलें भी आती हैं, जैसे फेक न्यूज़, अफवाहें, इन सब को रोकना इंटरनेट पर बहुत मुश्किल हो जाता है। और इसीलिए जब देश के किसी कोने में लोगों का गुस्सा फूटता है, हिंसा होती है या कोई आंदोलन होता है, तो सबसे पहला खतरा मंडराता है इंटरनेट के ऊपर। फेक न्यूज़ और अफवाहों से बचने के लिए इस पर रोक लगा दी जाती है। पर यह रोक लगाई कैसे जाती है और किस कानून के तहत लगाई जाती है? नमस्कार, मेरा नाम है अमन गुप्ता और आज gyaan dhyaan में जानेंगे कि सरकार इंटरनेट पर पाबंदी कैसे लगाती है और क्या है वो कानून जो सरकार को ये ताकत देता है। लोकतंत्र में अभिव्यक्ति की आज़ादी यानी freedom of speech and expression को सबसे ज़्यादा ज़रूरी माना गया है। भारतीय संविधान में अनुच्छेद 19 के तहत भारतीय नागरिकों को यह आज़ादी है कि वो अपने विचार खुलकर सोशल मीडिया पर, इंटरनेट पर या किसी माध्यम पर रख सकते हैं। ऐसे में फेक न्यूज़ और अफवाहें जन्म लेती हैं, लेकिन अगर कभी देश की आंतरिक सुरक्षा को खतरा हो तो ये अफवाह और फेक न्यूज़ बड़ी परेशानी खड़ी कर सकती हैं। इसी के चलते सरकार कई बार इंटरनेट और Telecom Services पर पाबंदी लगा देती है। अब इंटरनेट पर पाबंदी यानी temporary suspension of telecom services ये पब्लिक इमरजेंसी और पब्लिक सेफ्टी रूल्स 2017 के तहत किया जाता है और ये व्यवस्था इंडियन टेलीग्राफ एक्ट 1885 के तहत आती है। अब आप सोच रहे होंगे कि इसके लिए ऑर्डर कौन दे सकता है, तो आपको बता दूं कि इस लॉ के अकॉर्डिंग केवल केंद्रीय गृह मंत्रालय के सचिव यानी सेंट्रल होम मिनिस्ट्री के सेक्रेटरी या फिर अगर राज्य के तहत इस लॉ को इस्तेमाल किया जाना है तो राज्य के होम डिपार्टमेंट का सेक्रेटरी ऑर्डर दे सकता है। इस लॉ में दिलचस्प बात यह है कि इस ऑर्डर को पास करने के लिए एक बड़ा ठोस कारण चाहिए, यानी सरकार जब चाहे तब इसका उपयोग नहीं कर सकती, उसे इसे पास कराने के लिए एक कारण देने की आवश्यकता होगी। जब भी ऑर्डर सरकार देगी तो शुरुआत में केवल 24 घंटे के लिए ही Telecom Services को बंद किया जा सकता है। इसमें आपका इंटरनेट भी शामिल है। और तो और अगर ये ऑर्डर कभी दिया जाता है तो ऐसे में रिव्यू कमेटी का भी प्रावधान है जो इस कानून में दिया गया है। रिव्यू कमेटी ऐसी परिस्थिति आने पर जब इंटरनेट बंद कर दिया गया हो तो ऑर्डर पर अपनी पूरी नज़र रखती है। इस कमेटी में cabinet secretary, telecom and legal affairs के सेक्रेटरीज शामिल होते हैं। साथ ही साथ आपको यह भी बता दें कि आईटी अमेंडमेंट एक्ट 2008 का सेक्शन उनहत्तर ए सरकार को यह भी पावर देता है कि वो कुछ पर्टिकुलर वेबसाइट्स पर भी रोक लगा सकती है।
अब आप ये ज़रूर सोच रहे होंगे कि जब 2017 से पहले पब्लिक इमरजेंसी और पब्लिक सेफ्टी रूल्स नहीं था, तब ये फैसले कौन लेता होगा? उस वक्त ऐसी परिस्थितियों में ये पाबंदियाँ कैसे लगाई जाती होंगी? तो ये भी जान लीजिए कि 2017 से पहले सेक्शन 144 यानी जिसे धारा 144 कहते हैं, उसके तहत कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर के तहत ये ऑर्डर देने की पावर डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट यानी डीएम को थी। इस विषय में और जानकारी के लिए हमने बात की साइबर एक्सपर्ट गौरव पाठक से। वो बताते हैं कि किन परिस्थितियों में कोई सरकार ये एक्ट लगा सकती है।
तो मैम ये जो टेलीकॉम रूल्स बने हुए सस्पेंशन के, इसमें कोई स्पेसिफिक या कोई लिस्ट ऑफ रीजंस नहीं दी गई हैं कानून में कि किन कंडीशंस में ब्लॉक किया जा सकता है। कानून दो चीजों पे बहुत स्पेसिफिक है। पहला कि जो भी रीजंस हैं जिसके कारण ब्लॉकिंग ऑर्डर इशू किया जा रहा है, वो उस ऑर्डर में लिखे होने चाहिए। और दूसरी बात कि इस ऑर्डर को इशू करने के लिए दो अथॉरिटीज बनाई गई हैं। अगर आप यूनियन गवर्नमेंट की तरफ से देखें तो वो होम सेक्रेटरी हैं और स्टेट की तरफ से भी जो स्टेट के होम सेक्रेटरी हैं वो इशू कर सकते हैं। अनअवॉइडेबल सर्कमस्टांसेस में जॉइंट सेक्रेटरी लेवल का ऑफिसर ये ऑर्डर इशू कर सकता है। उस ऑर्डर को तुरंत एज अर्ली एज पॉसिबल जो अप्रोप्रिएट ऑफिसर है होम सेक्रेटरी उसका अप्रूवल चाहिए होता है। और नेक्स्ट दिन ही एक रिव्यू कमेटी बनाई गई है जिसमें काफी टॉप ऑफिशियल्स होते हैं, कैबिनेट सेक्रेटरी एटसेट्रा। उनके पास ये जो ऑर्डर किया जाता है सस्पेंशन का उनको फॉरवर्ड करना होता है और रिव्यू कमेटी उस ऑर्डर को रिव्यू करती है। तो जो इस कानून में चेक्स एंड बैलेंसेस बनाए गए हैं उसमें गवर्नमेंट को काफी फ्री हैंड दिया गया है किन कंडीशंस में वो Telecom Services को सस्पेंड कर सकती है, मोबाइल इंटरनेट को सस्पेंड कर सकती है, क्योंकि गवर्नमेंट कभी प्रेडिक्ट नहीं कर सकती कि किस टाइप की परिस्थितियाँ उसके सामने आएँगी। लेकिन साथ ही साथ एक हायरार्की में काफी रिस्ट्रिक्शन किया गया है कि कौन ऑर्डर इशू कर सकता है। सो सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट आया था अनुराधा भसीन वाले मामले में, जिसमें कश्मीर में आर्टिकल 370 जब चेंज हुआ उसके बाद मोबाइल इंटरनेट बंद कर दिया गया था। तो उसके अगर आप कुछ पैराग्राफ्स को नोट करेंगे, पैराग्राफ 93 और 94 स्पेसिफिकली, तो उसमें सुप्रीम कोर्ट ने भी नोट किया है कि जो ये चेक्स एंड बैलेंसेस हैं ये बहुत जरूरी हैं, ये केवल कानून में नाम के लिए ही नहीं दिए गए हैं, इनको बहुत अच्छे से फॉलो करना जरूरी है सरकार के लिए। और जो भी ऑर्डर आए ब्लॉकिंग का उसमें वो स्पेसिफिक रीजंस होने चाहिए कि किन कारणों से उस एरिया में इंटरनेट ब्लॉक किया जा रहा है। एक दूसरा बहुत बड़ा पहलू होता है प्रोपोर्शनैलिटी का, कि समझिए कल दिल्ली में ही सिचुएशन हुई, वो कुछ घंटों तक के लिए थी, तो इस कारण से एक महीने तक के लिए दिल्ली में इंटरनेट ब्लॉक नहीं किया जा सकता। जितनी देर तक वो लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन है या कोई भी दूसरी सिचुएशन है, उतनी ही ड्यूरेशन के लिए, उससे थोड़ा ज्यादा के लिए एक ब्लॉकिंग ऑर्डर इशू किया जा सकता है। तो प्रोपोर्शनैलिटी एक बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है जिसमें जो भी सरकारी अफसर ये ऑर्डर इशू कर रहा है, जिस भी एरिया में इशू कर रहा है, उसकी कवरेज को देखते हुए ये उसको बहुत ध्यान से इशू करना पड़ेगा ताकि बिना किसी कारण के किसी ऐसे ऐसे एरिया में इंटरनेट नहीं ब्लॉक कर दिया जाए जहाँ पे उस घटना का कोई लेना देना नहीं है, उस पर कुछ प्रभाव नहीं पड़ रहा है। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर केवल एनसीआर में कल का लॉ एंड ऑर्डर इशू था तो पूरे अगर उत्तर प्रदेश में इंटरनेट ब्लॉक कर दिया जाता तो वो प्रोपोर्शनल नहीं माना जाता।
ये थे साइबर एक्सपर्ट गौरव पाठक। ये एक्ट क्या होता है ये तो हमने जान लिया, लेकिन अठारह में बनाए गए इस कानून का सिर्फ दो ही बार इस्तेमाल हो सका है। पहली बार तो 26 जनवरी 2021 यानी बहत्तरवें गणतंत्र दिवस के मौके पर इस्तेमाल किया गया, जब दिल्ली में किसानों का आंदोलन हो रहा था, और दूसरा 19 और 20 दिसंबर 2019 को जब दिल्ली में सीएए और एनआरसी को लेकर दंगे हो रहे थे। 2019 की बात कर लेते हैं तो 19 दिसंबर 2019 को टेलीकॉम कंपनीज भारती एयरटेल और वोडाफोन आइडिया ने ट्वीट करके अपने ग्राहकों को यह बताया था कि दिल्ली के कुछ इलाकों में टेलीकॉम सुविधाएँ बंद की जा रही हैं। ये ऑर्डर पुलिस डिपार्टमेंट के स्पेशल सेल से टेलीकॉम कंपनीज को मिला था। ये ऑर्डर भी बढ़ते प्रोटेस्ट को देखकर दिया गया था, जिससे आंदोलन के बारे में जो झूठी अफवाहें हैं और फेक न्यूज़ हैं उनको फैलने से रोका जा सके। 26 जनवरी 2021 को हरियाणा सरकार ने तीन जिलों में सभी प्रकार की Telecom Services, फिर वो चाहे टू जी हो, थ्री जी हो या फोर जी, इंटरनेट, एसएमएस, सभी सुविधाएँ बंद कर दी थी। केवल और केवल वॉइस कॉल्स करने की सुविधा उपलब्ध थी। Telecom Services बंद होने से जुड़ा एक चौंका देने वाला डेटा आपको बताता हूं। 2018 में दुनिया भर में सबसे ज्यादा टेलीकॉम शटडाउन्स इंडिया में ही हुए हैं। पूरी दुनिया के सड़सठ फीसदी शटडाउन्स भारत में देखे गए। इन सर्विसेज को रोकने का भारी वित्तीय नुकसान भी होता है। युगांडा में शटडाउन को लेकर एक अनुमान आया था कि हर दिन करीब ढाई करोड़ डॉलर का नुकसान हुआ, और युगांडा के लिहाज से तो भारत में मोबाइल यूजर्स की संख्या बहुत ज़्यादा है, तो नुकसान कितना हुआ होगा इसका अंदाज़ा भी आप नहीं लगा सकते। तो ये था आज का gyaan dhyaan, जिसमें आपने समझा कि देश में इंटरनेट पर पाबंदी किस तरह से लगाई जाती है, किस कानून के तहत लगाई जाती है। लेकिन temporary suspension of telecommunication services act को लेकर डिबेट्स होती रही है कि ऐसा कोई लॉ एक लोकतंत्र में होना चाहिए या नहीं। खैर, ये तय करना हमारे लॉ मेकर्स का काम है। हमारा काम है आपको देश दुनिया की रोचक जानकारियां देना, जो हम आपको दे रहे हैं। Aajtak Radio पर आप सुन रहे थे हमारा Podcast gyaan dhyaan. मेरा नाम है अमन गुप्ता। इस Podcast के लिए जानकारी जुटाई हमारी साथी अनुष्का ने। इजाज़त दीजिए, नमस्कार।
Hello doctor.
Hello doctor Aajtak radio की एक खास सीरीज है जिसमें हम आपकी सेहत से जुड़े टॉपिक्स पर काम की जानकारी आप तक पहुंचाते हैं स्पेशलिस्ट डॉक्टरों से बात करके। यानी अलग अलग बीमारियों पर मशहूर डॉक्टरों का ज्ञान, उनकी सलाह घर बैठे आप तक पहुंचती है हर मंगलवार सुबह Aajtak Radio पर।